हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चानल मैच्स वाटिकामी दोस्तो मैं हुर उपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग मैथेमेटिक्स के 10 वैसे कोशन को देखेंगे चोकि अक्सर ही आपके एक्जाम में रिपीट करता है इसे पहले भी हमन से मैथ स्वाटि का एप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा उसे एप्लिकेशन के उपर मैथ और इजनिंग दोनों का ही फांडेशन बैच चल रहा है प्रतेक बैच का फ्यू वहाँ पे आपको सारे 300 चुकाना पड़ेगा यानि सारे 300 रुपए में complete mathematics और सारे 300 रुपए में complete जो लागत 15 रुपए है एक भवन निर्मान में जो भिनविन प्रकार का खर्च होता है उसको यहाँ पे ग्राप के रूप में दर्साया गया है कि लोहे पे खर्च 54 डिगरी, सिमेंट पे खर्च 72 डिगरी, मजदूरी पे खर्च 90 डिगरी, इमार्ती लकरी 36 डिगरी, परव कोला है कि अगर भवन निर्मान का कुल लागत जो है वह 15 रुपए है तो हमें बताना है कि मजदूरी पर कुल कितना खर्च हुआ, भवन निर्मान पे कुल लागत इस कोश्चन में दे रखा है, हम लोग उसे पूछा है कि मजदूरी पे कुल कितना खर्च हुआ, तो अगर पाई चार्ट में डाटा डिगरी के फॉर में देगा तो कुल मिला के 360 डिगरी होता है और जब परसेंटेज के फॉर में दिया जाएगा तो कुल मिला के 100 अपरतिसत होता है यह तो by default है और वैसे भी सरकिल बनाया है तो 360 डिगरी होगा तो भवन निर्मान का कुल खर्च दिग्री के फॉर्ड में कितना होगा, 360 डिग्री, जबकि रियल में कितना दे रखा है, 15 लाग, यानि कि 15 लाग रुपए जो है आपका, वह आपका कितने डिग्री का वैलू होगी है, 360 डिग्री का, तो अगर आप इसमें 360 डिग्री से करते हैं, तो एक डिग्री का मान निकलेगा, उना समझेगा, कुल लागत रियल में कितना है, 15 लाग रुपए, डिग्री के रुप में कुल लागत कितना होगा, 360 डिग्री, क्योंकि यह पूरा जो है न, वह भवन निर्मान का लागत है, तो डिग्री के पौर में पूरा कि इतना मिला कि 360 डिग्री और बास्ता में कितना 15 लाग तो 15 लाग 360 डिग्री का मान है तो 360 से भाग करेंगे तो 1 डिग्री का मान निकलेगा और हमीं बताना है कि मजदूरी पे कितना खर्च हुआ है यानि 90 डिग्री का मान क्या होगा तो 90 डिग्री का मान निकालना है तो हम पुछेगा उससे हम लोग कुना करेंगे आंसर अपना निकालेंगे सोल्ब करिए अब इस कोश्चन को आपका आंसर आ जाएगा कि मजदूरी पे कितना खर्च हुआ है काटी इसको 9, 4, 36 अगर 4 से इसको काटते हैं तो यह हो जाएगा 4, 3, 12 यहाँ पे बचेगा 3, 34, 28, 22 बचेगा 20, 4, 25, 20 आगे 000 है तो 000 आप रहने दीजे यानि कि यही आपका 3, 75,000 उपए मजदूरी पे कुल लागत होगा यानि आंसर हमारा क्या बनेगा बिकल पड़ी अगर मान लिजे इस कोश्चन में पूछता कि लोहा पे लागत कितना हुआ है मतलब 24 डिगरी का मान पूछा है तो हम 24 से गुना करते अगर पूछता कि सिमेंट का लागत बताईए कि भवन निर्मान में सिमेंट का कुल लागत कितना है मतलब हमसे 72 डिगरी का आमान पुछ रहा है तो हम कितना से गुना करते 72 से गुना करते तो यहां था आपका पहला कोश्चन जो कि D I से था इस पहले कोश्चन का अंसर हम लोग का हो गया है बिकल्प D अब चलते हैं हम लोग अगले कोश्चन में अगला कोश्चन देख लिए यह आपका अलजेवरिक कोश्चन है ध्यान से पहले कुछ चीज़ों को आप यहां पे समझेगा जैसे अगर हम बात करें कि A पलस B का होल स्क्वार ठीक है तो पता है आपको क्या होता है और अगर हम बात करें आ-क के होल स्क्वार तो यह भी आपको पता है इसमें होता है इसमें पलस चुए भी होता है गर हम अ माइनस बी के होल स्क्वार को पलस कर देना जोर दे तो वैलू आपका निकल के आता है 2xA2 पलस VA2 अब रफ में कहीं इसको लिख के और जोर के देख लीजिएगा a plus b के whole square complete value लिखेगा a square plus 2a b plus b a square a minus b का whole square a square minus 2a b plus b square दोनों को add करिएगा तो plus 2a b minus 2a b cancel हो जाता है a square इधर भी a square इधर भी b a square इधर भी b a square इधर भी जो value आएगा वह क्या value आएगा वह आएगा 2 into a square plus b a square इस formula को आपको याद रखना ही पड़ेगा क्योंकि इस पे आधारित questions आपके exam में पुछे जाते ही जाते हैं कई बार क्या होता है कि घटाना भी पड़ता है तो जब अगर हम इसको घटा ले है न अगर बोला जाए कि a plus b के whole square में से अगर हम minus कर ले a minus b के whole square इस case में क्या value बचेगा तो इस case में value आपका बसता है 4ab तो इन दोनों formula पे आधारित questions अक्सर ही आपके exam में आते रहते हैं इसलिए इन दोनों को भी आप अध्यान रखेगा अब यहाँ पे इसको कैसे apply करना है देखेगा इस पूरे question को अगर आप गौर से देखेगा न तो दो ही संख्या आपको दिखेगा एक 2.697 और दूसरा 0.498 देख लिजे सब जगह यही संख्या आपको दिख रहा है उपर नीचे सब जगह पे check करिए एक ही संख्या आपको दिखाई दे रहा होगा तो हम क्या करेंगे कि इसमें से एक को मानेंगे ए और दूसरा को मानेंगे भी अब ध्यान रखिएगा किसको A मान रहे किसको B मान रहे तो पहला को A दूसरा को B अब इसको A माने है इसको B माने है तो उपर में क्या होगा 2 into a square plus b a square यही तो बचेगा 2 into a square plus b a square a किसको माने है इस वाले को b किसको माने है इस वाले को तो a minus b के whole square में a plus b के whole square को add करेंगे तो यही बचेगा 2 into a square plus b a square अब इस value को a माने है तो a गुने a a square plus b गुने b b a square यानि नीचे में क्या value बचा आपका a square plus b a square ठीक है चलिए इसके लिए a लिखे है तो a square इसके लिए b to b a square नीचे में आपका बचा a square plus b a square अब इससे यह वाला value कट गया केवल क्या बचा 2 यानि आपका इस question का answer क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा अगर माल लिजे कि solve करने के बाद a बचता तो जो a का value होता वहाँ answer हो जाता अगर solve करने के बाद b बचता तो b का जो value होता b जिसको आप माने है वहाँ आपका answer हो जाता लेकिन a square b a square तो कट चुका है केबल क्या बचा यहाँ पे 2 तो आपके इस सवाल का answer 2 हो जाएगा चलिए बर दें अगले question में अगला question देख लिजे ट्रिग्नोमेट्री से है बोला है sin theta minus cos theta का मान 7 बट्टा 13 है तो sin plus cos theta का मान क्या होगा बहुत ही बेदरीन question है देखिए sin minus cos का मान दिया है और sin plus cos का मान पूछा है तो कैसे निकाल लें कि हम लोग अपने question का answer देखिएगा ऐसे question में जो answer होता है वह होता है आपका 2 minus x square under root अब इसको हम समझाते हैं अच्छी तरह से 2 minus x square कई बार क्या होगा ना कि sin जैसे यहां sin minus cos का मान देकर के sin plus cos का मान पूछा है कई बार उल्टा भी पूछेगा sin plus cos का मान देकर के sin minus cos का मान पूछेगा तो दोनों ही case में हम लोग यही formula लगाएंगे sin plus cos का मान देकर के sin minus cos का मान पूछे या sin minus cos का मान देकर के sin plus cos का मान पूछे दोनों ही case में हम लोग answer इसी formula से निकालेंगे 2 minus x square तो 2 तो हम समझ पा रहें कि 2 तो ठीक है minus x के जगा किसको रखेंगे जो value दे रखा है तो यही तो value है न तो यह x का मान हो जाएगा तो इसको करना x square तो 7 बटा 13 का square तो 7 का square 49 और 13 का square क्या होगा 179 होगा ठीक है 2 minus x square यही तो x का value होगा 2 minus x square अब यहाँ कहाँ पे रहेगा यहाँ रहेगा root के भीतर अब इसका हम लोग calculation करेंगे 179 में 2 से गुना करेंगे और 49 minus करेंगे तो यहाँ value कितना आ जाएगा 299 जब 20 का घटाओ करिएगा और बटा में क्या है 179 भीन का घटाओ तो आप कर ही सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसके बटा में कुछ नहीं तो इससे सीधे इसमें बुना करिएगा यहना 1.599, 319, 238 339, 339 में से 49 minus करेंगे 289 उपर में होगा नीचे में 179 अब 289 का वैलू बोलिए क्या होगा 289 का वैलू यानि बर्गमूल 17 होगा और 179 का वैलू क्या होगा बर्गमूल क्या होगा 13 यानि आपके इस कोश्यन का आंसर कितना हो जाएगा 17 बटा 13 हो जाएगा जो फॉर्मूला आपको याद रखना है ऐसे question में वो है 2 minus x square ठीक है जाहे तो sign plus cos का मान दे करके sign minus cos का मान पुछे या sign minus cos का मान दे करके sign plus cos का मान पुछे इस formula को आपको कर लेना है और अक्सर ही या question आपके exam में repeat करता है इसलिए आप इसको ध्यान रखे चलिए बढ़ते हैं अगले question में अगला question देखिए पुला है एक संभाहू तिर्भूज के भीतर इस्थित एक बिंदू से उस तिर्भूज के तीनों घुजाओं की लांबिक दूरिया जो है वह छे 9 और 12 cm है तो परिमाब क्या होगा इस तिर्भूज का देखो यहाँ पे बात किया गया है संभाहू तिर्भूज का जैसे यहाँ पे एक triangle ले लिए अच्छा यह जो triangle है यह जो तिर्भूज है वह संभाहू तिर्भूज है अब बोला है कि संभाहू तिर्भूज के भीतर डाला गया है इसको हम ले लिए P3 ठीक है तो अगर किसी भी संभाहू तिर्भूज में किसी भी संभाहू प्रतेक भुजा का मान तो बराबर होता है तो प्रतेक भुजा का मान हम ले लिए A यहाँ पे एक संभाहू तिर्भूज है जिसके प्रतेक भुजा का माप A लिए भीतर इस्थित किसी बिंदू से तीनों भुजा पे लंब डाला गया है जिसका लंबाई P1, P2, P3 लमबिक दूरी यानि की लंब डालने के बाद जो लंब की लंबाई होगा उही लमबिक दूरी होगा ऐसा है तो उस case में न हमलोग तिर्भूज का जो भुजा होगा इस संभाहुतिर्भूज का भुजा होगा, उसको निकालने के लिए यह formula यूज करेंगे, formula क्या है, 2 by root 3 into P1 plus P2 plus P3, इस formula का आपको प्योग करना है, इससे क्या निकल जाता है, इससे निकल जाता है संभाहुतिर्भूज के प्रतेक भुजा का माँ, जब भी question में बोले, कि सं संभाहुतिर्भूज की भुजा को निकालना पड़ेगा, तो भुजा निकालने के लिए ही formula यूज करना है, 2 by root 3, छेतरफल के लिए root 3 by 2 यूज करते हैं, 4 यूज करते हैं, तो यहाँ पे क्या यूज करना है, 2 by root 3 into P1 plus P2 plus P3, P1 पहला लम, P2 दूसरा लम, P3 तीसरा लम, अब इस question में आप निकाल लीजे, संभाहुतिर्भूज के प्रतेक भुजा काम आप क्या होगा, 2 by root 3 into P1 plus P2 plus P3, तो तीनों लंबों की लंबाई कितना है, 6, 9 और 12, तो तीनों को एड करिए, 6, 9, P1, P2, P3 यानि 6, 9, 15, 12, 27, तो इस पूरे का value कितना हो जाएगा, 27, P1, P2 P3 का value 27 होगा, अब root 3 से अगर आप इसको काटते हैं तो यह कर जाएगा, कितना times कटेगा, 9 root 3 times कटेगा, बाकी का गुना कर लीजे, 9, 12, 18, 18 root 3 यहाँ पर value आपका बच गया, यानि A का value यानि संभाहुतिर्भूज के प्रतेक भुजा कामाप 18 root 3, कैसे काटा गया देखे, 27 27 को हमें काटना है root 3 से, है न, 27 को काटना है root 3 से, अगर आपके पास concept नहीं होगा, तो आपको लएगा, 27 को हम लेगा root 3 से काट ही नहीं सकते हैं, जबकि 27 के लिए, देखे, हम लोग 9 गुना root 3, गुना root 3 तो लिख सकते हैं, क्योंकि आप root 3 में root 3 से गुना कड़िएगा, तो 3, तिन नमा 27, बट्टा में root 3 है तो रहने दीजे, इस से या cancel क्या बचा, 9 root 3, यहीं चीज तो किये हैं, 27 के लिए, 9 गुना root 3, गुना root 3, एक root 3 से, एक root 3 कैंसे, 9 root 3 बचा, 9 root 3 में 2 से गुना, 18 root 3, यानि एका value आपका 18 root 3 आ गया, तो संभाहू तिर्भूज के प्रते एक भूजा का माप 18 root 3, एना इसका भी value 18 root 3, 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 हमें क्या बताना है तिर्भूज का प्रिमाप, तो तिर्भूज का प्रिमाप क्या होगा, तीनो भूजाओं का लंबाई, और यहां तीनो भूजाओं का लंबाई बराबर होगा यानि 3A तो 18 रूट 3 गुना 3 यानि कि 54 रूट 3 आपका आंसर होगा तीनों भूजाओं के लंबाई का योग ही तो परिमाप होता है तो और यहां संभाहू तिर्भूजे तो संभाहू तिर्भूज का परिमाप पुजा कम आप कैसे निकालेंगे ay root 3 into p1 plus p2 plus p3 चलिए अगले question में आज़ेए अगला question देखे क्या बोला है बोला है एक बस्तू का लागत मुल 800 रूपय है लागत मुल 800 रूपय है यानि कि cost price जो है वह आपका 800 रूपय है उसे बेशते समय निर्धारित मुल पर 10% का छूट दिया गया ध्यान रखेगा discount हमेशा अंकित मुल पर दिया जाता है कभी भी क्रैमुल पर discount नहीं दिया जाता है कोई भी दुकानदार जितना में बस्तू खरीद के लाता है उसकी मत पर कभी वह discount नहीं करता है जो भी वह MRP लगाता है उसके उपर वह discount करता है तो जब 10% का छूट दिया गया निर्धारित मुल पर यानि उसको अंकित मुल कह सकते हैं कि अंकित मुल पर जब 10% का छूट दिया गया फिर भी सारह 12% का लाब हुआ तो हमें इस question में बताना है कि उस बस्तू का निर्धारित मुल क्या होगा जो पूस्ता है उसको X मानते हैं तो उस बस्तू का निर्धारित मुल हमान लिए X अब इस कीमत पर क्या किया गया है 10% का छूट दिया गया है तो 10% छूट के बाद इसका कीमत क्या हो जाएगा इसके मूल कीमत के 90 प्रतिसत के बराबर यानि 90 बटा 100 के बराबर तो इसी कीमत पर बस्तू को बेचा गया होगा निर्धारित कीमत के 90 प्रतिसत में ही बस्तू को बेचा गया होगा क्योंकि 10 प्रतिसत के डिसकाउंट पर बस्तू को बेचा गया है निर्धारित कीमत के तो 10% छोड़ने का मतलब है कि बस्तू की कीमत के 90% में बेचा गया होगा तो यह क्या निकल गया है? बिक्रैमूल निकल गया है अब बिक्रैमूल एक जगा से और निकालेंगे जहां पर क्रैमूल दे रखा है क्रेमूल कितना इस बस्तू का 800 रुपय है अब 800 रुपय में बेच 800 रुपया क्रेमूल है और इस पे सारहे 12 परशन लाग चाहिए तो सारहे 12 प्रतिसत का मान देखे कितना होता है सारहे 12 प्रतिसत का मान आपका होता है 1 बटा 8 ठीक है और लाव के case में whole value हम लोग जोड के निकालते हैं तो जोड लीजे कितना हो जाएगा 8 और 1,99 बट्टा 8 या किसका value है सारे 12% लाव का whole value 9 बट्टा 8 25% का मान 1 बट्टा 4 25% लाव का whole value क्या होगा 5 बट्टा 4 होगा सारे 12% का मान निकालना है मैंसे निकालेंगे 12.5 प्रतिसाथ अटाएंगे बट्टा में 100 होगा एक पॉइंट अटाएंगे 1 और 0 125 अठे 1000 बट्टा 8 ही तो हुआ न और वैसे भी सारे 12% commonly जो है वह आपके paper में आते रहता है तो इस वज़े से इसके value को हम लोग याद रखेंगे तो सारे 12% का मान 1 बट्टा 8 और 1 बट्टा 8 का जो whole value होगा वह 9 बट्टा 8 अब इस whole value का उपयोग कैसे करना है तो क्रैमूल में whole value का सीधा गुना करिएगा बिक्रैमूल हो जाएगा जितना प्रतिसा तलाब यहान ही होगा उसके whole value से सीधा गुना करने पर बिक्रैमूल तो यहाभी बिक्रैमूल है और अंकित मुल पर निर्धारित मुल पर डिसकाउंट करने के बाद जो कीमत होगा वह भी बिक्रैमूल है ताकि दोनों बिक्रैमूल है इसलिए दोनों आपस में क्या है निर्धारित कीमत के 10% छूट पर बेचा गया तो निर्धारित में 10% डिसकाउंट करेंगे तो यह बिक्रैमूल होगा और क्रैमूल पर सारे 12% का लाब तो क्रैमूल से बिक्रैमूल यह भी आपका बिक्रैमूल है दोनों भी क्रैमिल इसले आपस में बराबर अब सोल्ब करिए देखेगा यहाँ पे अगर हम इसको सोल्ब करें एक जिरो से तो पहले एक जिरो काटी है नौ से नौ कैंसिल होगा आठ से काटेंगे यहाँ पे कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा और इधर क्या बचा एक स्क्रोस मल्टिप्लिकेशन 10 से 100 में बुना करिएगा यह वैलू क्या हो जाएगा आपका 1000 हो जाएगा 1000 रुपए क्या माने थे हम लोग बस्तू का निर्धारित की मत माने थे यानि की अंकितम माने थे तो आंसर हमारा इस question का न बिकल्प एक हो जाएगा चलिए बरते हैं आगे अगला question देखें क्या है 10 theta plus 4 theta बटना 10 theta minus 4 theta का मान दे रखा है 2 हमें बताना है sin theta का value क्या होगा तियान से समझेगा एक method हम लोगों को जानना है जो बहुत ही उपयोगी है वह method है component and dividendo तियान से समझेगा component और dividendo method क्या होता है जैसे मान लिजे question में कभी ऐसे लिखा रहे है x plus y का value है 8 बटा 3 अब अगर हम component और dividendo apply करे component और dividendo जब भी apply होगा दोनों तरफ apply होगा तो apply करे तो उस case में क्या होगा कि नीचे वाला value को एक बार उपर में जोर लीजे तो x plus y और एक बार घटा लीजे x minus y जोर के उपर लिखे घटा के नीचे लिखे वही काम इस्तर भी करिए जोर के उपर तो 8 और 311 घटा के नीचे 8 में से 3 minus करिए 5 यह होगा इसका component और dividendo यानि component और dividendo में क्या करते है नीचे वाला को एक बार जोर के उपर लिखते है घटा के नीचे लिखते है जो काम LHS में करते है वही RHS में करते है वापस इसका अगर आप component और dividendo करिएगा तो फिर से यह कितना आ जाएगा फिर से यह x बटा y आ जाएगा उपर में x और x क्या बचा 2x, y और y क्या बचा 2y हो, इससे यह cancel क्या बचा x प्लस y बचा तो x प्लस y बटा x मैनस y का component और dividendo होगा x बटा y ठीक है, x बटा y का component और dividendo होगा x प्लस y बटा x मैनस y चलिए, अब हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं इधर हम लोग component और dividendo अप्लाई करते हैं इस दो के बचा में कुछ नहीं है तो क्या होगा एक होगा अब इसका component और dividendo देखे क्या होगा 10 पलस कॉट है ना तो इसका component होगा 10 theta बटा कॉट theta 10 theta बटा कॉट theta अब इधर आप component और dividendo करिए एक बार add करिए तो दो और एक तीन एक बार घटा ये दो में से एक माइनस करिएगा एक यहीं इसका component और dividendo होगा हम लोग क्या मेध़र अपलाई किए यहाँ पे component और dividendo अपलाई किए हैं देख के पता चल रहा है एक पलस वाई बटा एक माइनस वाई का component और dividendo क्या होगा एक बटा वाई तो उसी तरह से टैन पलस कॉट बटा टैन माइनस कॉट का component और dividendo क्या होगा टैन बटा कॉट अब वही चीज़िधार नीचे बाला के उपर में कर दो णार कर लिए तीन घटा कि 설명 यह लिए तीन हो गया अब टैनल ठीटा थीटा क्या होता है नो कॉट उपर जाएगा PD ten दो ने doen क्या होगा यहां पर 10 square theta, और 10 square theta का मान 3 बटा एक, यानि कि 3, तो 10 theta का value बोलिए क्या होगा, 10 theta का value square हटाएंगे, तो root हो जाएगा root 3, और कॉट है न, कॉट उपर जाएगा तो 10 ही होगा न, 10 कुने 10, 10 square हो गया, तो 10 theta का मान root 3, यानि theta का value कितना, 60 degree, 10 degree पे ही तो root 3 होता है न, 10 का मान, तो theta का value 60 degree, हमें बताना है sin theta का मान, यानि कि sin 60 degree का मान, और sin 60 का मान क्या होगा, root 3 by 2 होगा, theta का value पता चल गया है, तो फिर हम से sin theta का मान पुछे, cos theta का मान पुछे, 10 theta का मान पुछे, किसी का भी मान पुछे, बड़े ही आरह हमसे निकाल सकते हैं आगे आईए अगला question देखिए हमें इस स्रेणी में बताना है पदो की संक्या किसी भी स्रेणी में पदो की संक्या कैसे निकालते हैं समझेगा पदो की संक्या यानि कि number of term निकालने का formula देखे क्या है formula है आपका last बहुत ही उप्योगी formula है minus first यानि अंतिम पद माइनस पर्थम पद बड़्टा difference पलस one इस formula का उप्योग करके न किसी भी स्रेणी के पदो की संक्या को आप निकाल सकते हैं जैसे एक तीन पांग साथ 75 तक लिखा है तो इस स्रेणी में कुल कितना पद है तो सबसे पहले last अंक देखे कितना है 75 minus first देखे कितना है बड़्टा difference देखो तो difference कितना का एक तीन दो का तीन दो पांच दो का तो बड़्टा में difference और last में आपको करना है plus one यहाँ पे देखे 75 में से एक माइनस करिएगा 74, 74 बड़्टा 27, 37 plus 38 यानि कि इस स्रेणी में पदो का संक्या कितना होगा 38 क्या मेथड आपको यूज करना है last minus first बड़्टा difference plus one ठीक है चलिए अब बढ़ेंगे हम लोग अगले question में अगला question देख लीजे जो अगला question है वो आपका बो time stream से है बड़ा एक ब्यक्ती सांत जल में 5 किलो मीटर प्रती घंटा की गती से तैरता है सांत जल में ब्यक्ती का चाल यही है 5 किलो मीटर प्रती घंटा लेकिन धारा के बिरुद उसका गती है 4 किलो मीटर प्रती घंटा अच्छा धारा के बिरुद में जैसे ही गया इसके चाल में कितना का कमी आया एक का कमी आया तो इसके चाल में जो भी कमी आयेगा न वही तो धारा का चाल होगा तो एक किलोमीटर परती घंटा यह धारा का चाल हो गया इस ब्यक्ति का चाल यानि वैलो सिटी ओफ बोट जो है वह कितना है पांच किलोमीटर परती घंटा यही तो था इस ब्यक्ति का चाल कितना था पांच किलोमीटर परती घंटा ही था ब्यक्ति के चाल को हम भीबी से दर्साएंगे भीबी यानि वैलो सिटी और बोट नाओ का चाल ब्यक्ति है या नाओ है एक ही बात है तो नाओ का चाल 5 km परती घंटा, धारा का चाल 1 km परती घंटा कैसे निकाले, तो नाओ का चाल 5 km परती घंटा था, लेकिन धारा के गिरुदों में जाने पर उसका चाल 4 km परती घंटा हो गया, तो जितना का चाल में कमी आएगा, वही धारा का चाल होगा, धारा जितना रु बिर्दी होगा जितना धारा का चाल होगा ठीक है तो धारा के दिशा में नाव का चाल 5 और 1, 6 किलो मीटर परती घंटा अब कोश्चन देखे क्या पुछा है तो उसे किछी निस्थान से प्रवाहक के दिशा में 100 मीटर की दूरी तै करने में वह धारा के दिशा में तो धारा के दिशा में चाल कितना 5 और 1, 6 6 किलो मीटर परती घंटा है इसमें 5 बटा 18 से आप गुना कर लीजिए ताकि यह मीटर पर सेकेंड में कनवर्ट हो जाए यह टाइम और डिस्टेंस का रूल है कि जब भी उपर में जो डाटा है तो 3 उपर जाके 20 में गुना 20 दिया 60 होगा बटा के नीचे बटा में सेकेंड है तो सेकेंड उपर जाएगा यानि 60 सेकेंड आपका आंसर होगा ओप्शन देखिए 60 सेकेंड यानि की 1 मिनट तो आंसर आपका इस कोश्चन का क्या होगा एक मिनट हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़िए, अगले कोशन में आते हैं, अगला देख लिजे कोशन क्या है, किसी रासी का साधान ब्याज मुल्धन का 4 बटा 9, ब्याज देखे कितना दे रखा है, 4 बटा 9, अच्छा ब्याज भिन के रूप में दिया है, तो कोई भी ब्याज बन गया, कि कोई भी चीज आपका भिन के फॉर्म में रहता है, जब आप उसमें 100 से गुना करते हैं, तो आपका प्रतीसत के रूप में कनवर्ट हो जाता है, किसी भी भिन में 100 से गुना करने पर प्रतीसत में कनवर्ट हो जाता है, तो ब्याज में अगर हम 100 से अगर time हमारा x वर्स है तो rate भी क्या होगा x प्रतिसत होगा यहीं इस question में बोला है कि ब्याज पर दिये जाने वाले मुल्धन के अबधी के वर्स ब्याज की वार्षिकदर के बराबर यानि rate बराबर इस question में time दिया है और एक चीज और आपको याद दिला दे कि percentage ब्याज बराबर होता है rate गुने time तो rate आपका x है time x है x में x से बुना करिएगा तो x square प्रतिसत यहां से 1 percentage ब्याज निकला और 1 percentage ब्याज हम लोग पहले से निकाले हुए थे दोनों percentage ब्याज है इसलिए दोनों आपस में बराबर होगा percentage ब्याज बराबर rate गुना time होता है यहां भी प्रतिसत यहां भी प्रतिसत cancel out करिए x का value क्या होगा square है तो इस तरह बाले का root हो जाएगा तो root under 4 में 100 से गुना करेंगे तो 400 बट्टा में 9 है तो 9 रहेगा 400 का बर्गूल बोलिए कितना होगा 20 और 9 का बर्गूल क्या होगा 3 20 बट्टा 3 को पुर्णांग में convert करिए तो 6 पुर्णांग 2 बट्टा 3 हो जाएगा अब यह 6 पुर्णांग 2 बट्टा 3 किसका value आया है अगर time पुछेगा तो x बर्स यानि 6 पुर्णांग 2 बट्टा 3 बर्स और अगर rate पुछेगा तो x पुर्णांग 2 बट्टा 3 पुछा क्या गया है ब्याच की वार्षिक दर क्या होगी हमारा answer होगा 6 पुर्णांग 2 बट्टा 3 पुर्स हो जाता चलिए बर्ते हैं अगले questions में अगला question देखिए क्या है बुला है A और B के वार्षिक आय में 4 अनुपाद 3 का अनुपाद ठीक है एक ए और B दो ब्याक्ती है इसके वार्षिक आय में 4 अनुपाद 3 का अनुपाद है इसका मतलब यह हुगा कि अगर ए चार रूपए कमाता है उस case में भी तीन रूपए कमाता है अनुपात का मतलब है कि एक आय बटा बीक आय यही तो किया गया होगा simplest form है चार अनुपात तीन उसके वारसी के ब्याय में तीन अनुपात अच्छा यह जो अनुपात है न यह इसके आय का अनुपात है ठीक है चलिए अब आगे इसके वे की अनुपात को देखते हैं वे यानि कि इसके खर्च का जो अनुपात है वो आपका तीन अनुपात दो है मतलब दोनों जो है तीन अनुपात दो के अनुपात में खर्च करता है एक का आय यहाँ पे है A का B I यहाँ पे है A के सामने A का डाटा होगा B के सामने B का डाटा होगा इस वाला जो डाटा है वो A का है नीचे वाला जो डाटा है वो आपका B I का है अब ऐसे कोशन में देखें क्या आगे बढ़ते हैं वर्स के अंत में प्रतेक 6,000 रुपए 6,000 रुपए बचत करता है देखो प्रतेक का बचत बराबर है प्रतेक 6,000 रुपए बचत करता है मतलब A भी 6,000 रुपए बचत करता है और B भी 6,000 रुपए बचत करता है प्रतेक का बचत बराबर है हम यहाँ से प्रतेक के बचत को चेक करेंगे देखें तो A कमाया कितना 4 और खर्च कितना किया 3 तो A का बचत बताए कितना अनुपात में अनुपात 1 B को देखें B कमाया कितना 3 खर्च कितना किया 2 B का बचत कितना अनुपात में अनुपात 1 तो प्रतेक का बचत देखिया अनुपात में अनुपात एक है, जबके रियल में प्रतेक का बचत इस कोश्चन में क्या दे रखा है? 60,000 दे रखा है, तो अनुपात एक का वैलू 60,000 के बराबर हम अनुपातिक संख्या का बास्लबिक संख्या के साथ संबंद अस्थापित कर लिए, अनुपात एक का भैलू निकाल लिए, और जो हम से पूचा जाएगा, उसको हम निकाल सकते हैं बोला है, एक की बारसिक आए क्या होगी तो देखे एक की हमें क्या बताना है? एक की हमें आए बताना है तो आए वाला रिशयो कहां पे है? उपर में है, एक आए कितना है? अनुपात 4 तो एक आय अनुपात के फॉर में तो अनुपात 4 है इसको बास्तविक फॉर में कनभट करिए तो अनुपात 1 का भैलू 60,000 है तो अनुपात 4 का भैलू 4 गुने कितना होगा 60,000, 6, 4, 24 यानि कि 2,40,000 रुपए यही आपका एक आय हो जाएगा अगर भी का पुष्टा यानि अनुपात 3 का भैलू निकालते अनुपात 1 का मान 60,000 तो 3 का मान 60 गुने 3 यानि कि 1,80,000 तो इस तरीके से आपका आखरी कोश्चन था आज का सेट कम्पलीट हुआ वापस मुलाकात होगी अगले दिन फिर से एक नए सेट के साथ थैंक यू, जाहिंद